घटना भारत के अंदर होती है। पाकिस्तान में जो घटना होती है, भयंकर घटना, भयानक घटना, लेकिन उसको लेकर के पाकिस्तान के प्रधानमंत्री वो संज्ञान लेते हैं। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री खुद से आदेश देते हैं और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री यहां तक कह देते हैं कि पाकिस्तान के लिए यह शर्म का दिन है। और दूसरी घटना भारत के अंदर होती है। भारत के अंदर कहीं पर कुछ कोई शोर सुनाई नहीं देता सरकार की तरफ से, कोई एक्शन, कोई कार्रवाई दिखाई नहीं देती सरकार की तरफ से। ये आप खबर देखिए, टीवी नाइन भारतवर्ष की खबर। पाकिस्तान श्रीलंका के नागरिक को पीट पीट कर हत्या, पीएम इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान के लिए शर्म का दिन। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने एक श्रीलंका के नागरिक की पाकिस्तान के अंदर पीट पीट करके हत्या कर दी जाती है। बेहद दर्दनाक तरीके से उसकी हत्या की जाती है, उसको जला दिया जाता है। इससे ज्यादा शर्मनाक कुछ नहीं हो सकता। लेकिन पाकिस्तान के प्रधानमंत्री सामने आते हैं, प्रधानमंत्री खुद सामने आते हैं, एक घटना को लेकर के, एक व्यक्ति के साथ में वो घटना हुई है उसको लेकर के वो सामने आते हैं। और सामने आने के बाद वो खुद से ट्वीट किया है, वो भी आपको बताएंगे। लेकिन ये देखिए किस तरह से जो है भारत के अंदर हो रहा है, उस पर कुछ, कोई कुछ नहीं बोल रहा है। ये देखिए इमरान खान का ट्वीट है, इमरान खान का एक ट्वीट आप देखिए, सात बजकर के पैंतीस मिनट पर तीन दिसंबर को इन्होंने ट्वीट किया। इसमें क्या लिखा है इन्होंने, अंग्रेजी में ट्वीट है, इसका हिंदी तर्जुमा मैं आपको बता रहा हूं। सियालकोट की फैक्ट्री में भीड़ ने जिस तरह से श्रीलंकाई नागरिक पर हमला किया, फिर उसे जला दिया, यह पाकिस्तान के लिए शर्मनाक दिन है। मैं खुद इस पूरे घटनाक्रम की जांच देख रहा हूं, मैं खुद इस घटनाक्रम की पूरी जांच देख रहा हूं, यह पाकिस्तान के प्रधानमंत्री कह रहे हैं एक व्यक्ति की मौत के ऊपर। मैं और इसके बाद में कहा कोई गलतफहमी नहीं होनी चाहिए, जो भी इस बर्बर हत्या के लिए जिम्मेदार है उन्हें कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी, गिरफ्तारियां हो रही है। यह पाकिस्तान के प्रधानमंत्री की तरफ से कहा जाता है वहां पर एक घटना को लेकर के। और यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर हर शुक्रवार को किस तरह से हरियाणा के अंदर और अलग-अलग क्षेत्रों में, ये केवल एक हरियाणा की बात नहीं, अलग-अलग क्षेत्रों में भी नमाज को लेकर के माइनॉरिटी को कैसे जो है टारगेट किया जा रहा है। विनोद कापड़ी ने दो ट्वीट किए इसको लेकर के। विनोद कापड़ी का ट्वीट आप देखिए, इन्होंने ये जो गुड़गांव के अंदर जो घटना हुई है नमाज को लेकर के, उसको कोट करते हुए ये बात कही है। कट्टर आतंकी कहे जाने वाले पाकिस्तान में एक विभत्स हत्या के बाद में पूरा पाकिस्तान, पूरी सरकार घोर कट्टरता, घोर कट्टर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के खिलाफ खड़ी हो गई। 24 घंटे में 120 गिरफ्तारियां हो गई। और यहां पर भारत में हर शुक्रवार को आतंक होता है, पर मजाल है कि सरकार कुछ करे। देखिए किस तरह से यहां पर हर शुक्रवार को दिल्ली में, दिल्ली की नाक के नीचे, प्रधानमंत्री की नाक के नीचे जो है वो गुड़गांव के अंदर किस तरह से तांडव होता है, लेकिन मजाल कोई सरकार की तरफ से कोई नुमाइंदा उस पर कुछ बोले।
मजाल उस पर जो है कहीं पर कोई एक्शन हो। दूसरा ट्वीट क्या है, विनोद कापड़ी ने इसमें लिखा है, आतंकियों के पनागाह कहे जाने वाले पाकिस्तान में कमजोर प्रधानमंत्री इमरान खान के कट, घोर कट्टरपंथी संगठन तहरीक लब्बैक के खिलाफ सीना तान कर खड़े हैं और लोकतंत्र में भारत और लोकतंत्र में भारत सबसे मजबूत कहे जाने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कट्टरपंथियों के खिलाफ एक शब्द बोलने से घबराते हैं। तो देखिए फर्क देखिए आप, हम यहां पर जो है अपने प्रधानमंत्री को गर्व से कहना चाहते हैं कि हाँ, हमारे देश के प्रधानमंत्री, दुनिया के इतने बड़े लोकतंत्र देश के प्रधानमंत्री, वो अपने अल्पसंख्यकों पर हो रहे अत्याचार के खिलाफ बोलते हैं, लेकिन कहीं पर नजर आए तब बोले ना। नजर नहीं आता है नरेंद्र मोदी जी का कोई एक ट्वीट, कोई बीजेपी सरकार का एक एक्शन, और किस तरह से तांडव होता है यहां पर, कितने जो है मॉब Lynching की घटनाएं हो गई, लेकिन कभी सरकार ने मुंह खोला। दिल्ली के अंदर जो है मोदी सरकार के होते हुए इतना बड़ा दंगा हो गया और मोदी जी हाउडी मोदी में लगे रहे, लेकिन किस तरह से वहां पर कुछ नहीं होता है। और आप देखिए पाकिस्तान के अंदर इसको लेकर के खुल करके आवाजें उठ रही है। एक पाकिस्तान की एक्ट्रेस है ये माहिरा खान, और इन्होंने लिखा है, आज पाकिस्तानी होने पर शर्म आ रही है, अपने देश के प्रधान अपने देश के प्रधानमंत्री इमरान खान पर क्यों भड़की माहिरा खान। वो इन्होंने ट्वीट किया है, ट्वीट करके कहा है कि मुझे आज अपने आप पर पाकिस्तानी होने पर शर्म आ रही है। अगर यहां पर कोई कह दे, यहां पर कोई दीपिका पादुकोण, यहां पर करीना कपूर अगर ये बयान दे दे तो फिर क्या बवाल मचेगा यहां पर। तुम तो जिहादी हो, तुम पाकिस्तान चले जाओ, तुम तालिबान चले जाओ, तालिबान में देखो क्या हो रहा है, ये सारी दुहाई जो है वो दी जाएगी। लेकिन अपने देश में क्या हो रहा है उस पर कोई नहीं बोलता है। अपनी गंदगी को साफ करने के लिए कोई सामने नहीं आता है। और पाकिस्तान एक ऐसा देश जिसको कट्टरपंथी हम लोग कहते हैं, जिसको कहते हैं कि वो आतंकियों को पनाह देता है, और वहां से लगातार एक के बाद एक इस तरह की घटनाएं जो सामने आती है। एक गणेश मंदिर के ऊपर हमला हुआ था इससे पहले, वो खबर भी हमने आपको दिखाई थी। वहां पर भी खुद से जो है वो इमरान खान का ट्वीट आया था और उन्होंने डांट फटकार लगाई थी। वहां के सुप्रीम कोर्ट ने डांट फटकार लगाई। वहां के सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जितना बड़ा मंदिर वहां पर अल्पसंख्यक हिंदू बनाना चाहे वो बना सकते हैं। लेकिन यहां पर क्या होता है, यहां पर उप मुख्यमंत्री खड़े होकर के बोलते हैं कि अब मथुरा की तैयारी है। केशव प्रसाद मौर्य का बयान। यहां पर योगी आदित्यनाथ कहते हैं कि अब कार सेवा होगी मथुरा के अंदर और फूल बरसाए जाएंगे, यह कहा जाता है। शाहिद अफरीदी ने भी इसको लेकर के ट्वीट किया पाकिस्तान के अंदर। और यहां पर किसानों के ऊपर ट्वीट करने से जो है वो सचिन तेंदुलकर से लेकर के अमिताभ बच्चन, विराट कोहली, तमाम लोग जो है वो आ जाते हैं कि देश की आंतरिक मामला है, इसमें मत बोलिए, ये देश का आंतरिक मामला है, किसान सालों से बैठे रहे, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ा। तो देखिए फर्क आप देखिए हम कहां पर जा रहे हैं। आज पाकिस्तान से जो है वो हमको सीखने की जरूरत बताई जा रही है कि पाकिस्तान से भारत को सीखना चाहिए।
और पाकिस्तान को हम जो है वो नसीहत देते रहते हैं। पाकिस्तान के लिए पूरी दुनिया कहती है और उसमें हमारा ये पक्ष होता है कि हाँ आप सही कह रहे हैं कि पाकिस्तान एक आतंकियों को पनाह देने वाला देश है। लेकिन आज वही पाकिस्तान किस तरह से भारत को, यहां पर आप देखिए कैसे आरएसएस की बात आप कर लीजिए, बजरंग दल की बात आप कर लीजिए, विश्व हिंदू सभा की आप बात कर लीजिए, किस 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 ये जो तमाम संगठन है इनकी बात आप कर लीजिए, कैसे ये लोग जो है वो लगातार अल्पसंख्यकों के ऊपर सरकार में सत्ता में होने के कारण जो है वो कैसे जुल्म करते हैं। लगातार एक के बाद एक अनेक उदाहरण है, हजारों ऐसे उदाहरण है। उम्मीद की जानी चाहिए कि इस घटना के बाद में बीजेपी हो, आरएसएस हो या और जो हिंदुवादी संगठन जो अपने आप को कहते हैं, वो यहां पर जब बात होगी अल्पसंख्यकों की, जब बात होगी दलितों की, जब बात होगी मजदूरों की, तो उस समय पर कम से कम कुछ ऐसे एहतियात जरूर बरतेंगे ताकि भारत की फजीयत ना हो और भारत को फिर पाकिस्तान आईना ना दिखाए कि देखिए हमारे यहां पर अगर कुछ होता है तो हमारे प्रधानमंत्री स्टेप लेते हैं। और खास करके नरेंद्र मोदी जी के लिए भी एक आईने की तरह से उनको देखना चाहिए कि आज पाकिस्तान क्या कर रहा है और हम क्या कर रहे हैं। इस खबर को लेकर।